Samarth classes के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं indian military exercises, जो भारत की सेना है जो अभ्यास करती है किसी देश की सेनाओं के साथ, वो किस टाइप के अभ्यास होते हैं, कौन-कौन सी एक्सरसाइजेज होती है, उनके बारे में हम आज डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, डिटेल स्टडी करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि military exercises होती क्या है, इसका पर्पस क्या है। ठीक है, तो अ military exercise और war game is a employment of military resources in training for military operations, other exploring the effects of warfare और testing strategies without actual combat. ठीक है, बेसिकली क्या होता है, जो military exercise होती है वो बेसिकली वॉर गेम होता है। ठीक है, उसमें आप क्या कर रहे हो, आप केवल और केवल स्ट्रेटेजिक सिग्नलिंग दे रहे हो सामने वाले देश को कि हाँ हम मिलके ऐसा युद्धाभ्यास करने वाले हैं। ठीक है, अगर मान लो कभी कोई प्रॉब्लम हो जाए तो उससे निपटने के लिए आपकी जो सेनाएं हैं, चाहे वो इंडियन नेवी हो, चाहे वो इंडियन एयरफोर्स हो, चाहे वो इंडियन आर्मी हो, क्या वो उसके लिए तैयार है? तो कुल मिला के आपको सेनाओं के बीच में सामंजस्य बैठाने के लिए भी यह जो military exercise है वो की जाती है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। देखो लास्ट लाइन में लिखा हुआ है the most significant benefit of joint military exercise strategic signalling. Basically रणनीतिक संकेत बनाने के लिए कि जो संकेत दे सकते हैं हम सामने वाली देश को कि हाँ हम ऐसा भी सोचते हैं, अगर आपने हमारे ऊपर आंख उठा के देखी या आपने हमारे से कुछ भी प्रॉब्लम की तो हम ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये होता है बेसिकली military exercises का मतलब। ठीक है, कुल मिला के आपको स्ट्रेटजी बनानी होती है, अगर हमें कोई प्रॉब्लम होगी तो हम उससे कैसे निपट सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, अब ये जो military exercise होती है वो हमारी इंडियन आर्मी भी करती है, इंडियन एयरफोर्स भी करती है, इंडियन नेवी भी करती है और इंडियन कोस्ट गार्ड भी करती है। तो सबसे पहले एक बार बेसिक इन्फॉर्मेशन इनके बारे में ले लें। वैसे इस टॉपिक में इनकी चर्चा करना जरूरी नहीं था, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं मोटा-मोटी इनके बारे में। क्लियर है? चलिए, सबसे पहले हम बात करते हैं इंडियन आर्मी की। तो इंडियन आर्मी का जो मोटो है वो है सर्विस बिफोर सेल्फ, स्वयं से पहले सेवा। और ये इंडियन जो आर्मी है इसका मोटो बिल्कुल, अ, जो है पारदर्शिता के साथ फॉलो भी होता है। हम सबको पता है हमारी मिलिट्री कितनी, अ, सत्यनिष्ठा, दृढ़ निश्चय, दृढ़, अ, निश्चयता के साथ हमारी जो, अ, सेवा करती है निस्वार्थ भावना से, यह हम सबको पता है। ठीक है, तो इसके जो करंट चीफ हैं अभी वो हैं एम एम नरवणे। कौन है?
जनरल मनोज मुकुंद नरवने। इनका शॉर्ट फॉर्म है एम एम नरवने। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, तो इसका आर्मी डे कब मनाया जाता है? फिफ्टींथ ऑफ जनवरी को मनाया जाता है। एनिवर्सरी डे होता है। अब एनिवर्सरी डे जो होता है उसको इंडियन आर्मी में बोलते हैं आर्मी डे। वो कब मनाया जाता है? Fifteenth of January. क्लियर है, 15 जनवरी को। उसके बाद हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? न्यू दिल्ली में। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? न्यू दिल्ली में। तो इंडियन आर्मी की हमने बात की, तो इंडियन आर्मी का जो मोटो है वो है सर्विस बिफोर सेल्फ। इसके जो चीफ ऑफ आर्मी है वो है जनरल एम एम नरवने। क्लियर है। इसका जो मनाया जाता है एनिवर्सरी डे उसको हम जानते हैं आर्मी डे के नाम से, वो 15 जनवरी को मनाया जाता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। चलिए उसके बाद हम बात करते हैं इंडियन एयरफोर्स की। इसे हम बोलते हैं आईएएफ के नाम से भी जानते हैं, इंडियन एयरफोर्स। क्लियर है। चलिए इसका क्या है? Touch the sky with glory. ये क्या है इसका motto? Touch the sky with glory, कि महिमा के साथ आकाश को स्पर्श करना है, सम्मान के साथ आकाश को स्पर्श करना है। ठीक है, इंडियन एयरफोर्स का काम यही है। आकाश में फाइटर प्लेट उड़ाने का काम होता है। हमारी जो वायु सेना है वो क्या करती है? आकाश से हमारी रक्षा करती है, आकाश से हमारी सिक्योरिटी हमें प्रोवाइड करती है। चलिए, तो एयर चीफ मार्शल जो अभी हैं करंट, वो है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। इनको बोलते हैं एयर चीफ मार्शल। क्लियर है। एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? तो ये 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है? 8 अक्टूबर को। इसका हेडक्वार्टर भी कहां पर है? न्यू दिल्ली में। क्लियर है यहां तक? तो अभी तक हमने डिस्कशन किया इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स का। अब बात करते हैं इंडियन नेवी की। किसकी बात करते हैं? इंडियन नेवी की। तो इंडियन नेवी का जो मोटो है वो है शम नो वरुण है। इसका मतलब क्या है? जल के देवता वरुण हमारे लिए मंगलकारी हो। तो जो इंडियन नेवी की जो पनडुब्बियां होती है या जो भी जहाज होते हैं नेवी के, वो क्या करते हैं? जल में हमेशा रहते हैं। तो जो जल के देवता हैं वरुण, हमारे लिए क्या रहे? मंगलकारी रहे हैं। हम जो भी योजनाएं बनाएं, हम सामने वाले, अगर हमारे सामने कोई सामने विरोधी है तो हम उससे अच्छी तरह से लड़ पाएं। तो इसका मोटो क्या है? शमनो वरुण है। इसका हिंदी मतलब होता है जल के देवता वरुण हमारे लिए क्या हो? मंगलकारी हो। ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए मैंने हिंदी यहाँ पे लिखवा दी है। ठीक है। इसके चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? इसके हैं एडमिरल करमबीर सिंह। कौन है? एडमिरल करमबीर सिंह। अब नेवी डे कब मनाया जाता है? तो ये फोर्थ ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? फोर्थ ऑफ दिसंबर को। इसका हेडक्वार्टर भी कहां पर है? न्यू दिल्ली में। तो आप एक बात तो ये ध्यान रख लो कि चाहे आर्मी हो, चाहे एयरफोर्स हो, चाहे नेवी हो, चाहे इंडियन कोस्ट गार्ड हो, सबका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली में। क्लियर है यहां तक? चलिए अब बात करते हैं हम इंडियन कोस्ट गार्ड की।
इंडियन कोस्ट गार्ड का जो आ, मोटो है वो क्या है? वयम रक्षाम है। ये क्या है? संस्कृत सेंटेंस है। इंडियन नेवी का जो मोटो था वो भी संस्कृत सेंटेंस था। ठीक है, तो इसका हिंदी अर्थ होता है हम रक्षा करते हैं, बिल्कुल सही बात है। इंडियन कोस्ट गार्ड जो बेसिकली होते हैं, देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी में बेसिक डिफरेंस क्या है ये आपको समझना पड़ेगा। इंडियन कोस्ट गार्ड है वो क्या करती है, जो कोस्टल एरिया है इंडिया का, जो समुद्र से लगता हुआ एरिया है, वहां पर हमारी क्या करते हैं, रक्षा करते हैं। कोई समुद्री लुटेरे हैं या जो मेरीटाइम बाउंड्री होती है उस पर हमारी देखभाल करते हैं, देखरेख करते हैं। क्लियर है? अगर तटों पे कोई भी आपदा होगी तो इंडियन कोस्ट गार्ड ही हमें हर चीज़ प्रोवाइड करेगी, हेल्प करेंगी या जो भी करना है। क्लियर है? इंडियन नेवी का तो क्या क्या है, बड़े बड़े सागरों में हमारी रक्षा करना। ठीक है, लेकिन इंडियन कोस्ट गार्ड का मतलब है हमारी तट पे जो कोस्टल एरिया है वहां पे हमें सुरक्षा प्रोवाइड कराना, सेफ्टी प्रोवाइड कराना। क्लियर है यहां तक? चलिए, तो इसके डायरेक्टर जनरल हैं कृष्णा स्वामी नटराजन। जो इंडियन कोस्ट गार्ड है उसके जो जनरल हैं वो कौन है? Director general Krishna Swami Natarajan. Clear है? अब कोस्ट गार्ड डे कब मनाया जाता है? तो ये फर्स्ट ऑफ फरवरी को मनाया जाता है इंडियन कोस्ट गार्ड डे। इसका हेडक्वार्टर भी कहां पर है? न्यू दिल्ली में। कहां पर है? न्यू दिल्ली में। क्लियर है? तो हमने स्पेशल इंफॉर्मेशन देख लिया, जनरल इंफॉर्मेशन देख ली Indian army, Indian air force, Indian navy और इंडियन कोस्ट गार्ड की। बढ़े आगे, अब हमारे मुद्दे पे चलते हैं। हमारा मुद्दा ये है कि जो अब हमें देखनी है कि एक्सरसाइज, इंडियन military exercise कौन कौन सी होती है। तो अब ये सब सेनाएं करेगी, इंडियन आर्मी अलग करेगी, इंडियन नेवी अलग करेगी, इंडियन एयरफोर्स अलग करेगी, इंडियन कोस्टल गार्ड अलग करेंगे। तो हम सबकी एक एक देख लेते हैं। सबसे पहले हमें देखनी है वो है इंडियन आर्मी एक्सरसाइज। जो आर्मी होती है वो कौन कौन सी एक्सरसाइजेस करती है। हम जो बेसिकली देख रहे हैं वो देख रहे हैं 2020 और 2021 की, क्योंकि हमारे जो भी क्वेश्चन आते हैं वो currentaffair के ही आते हैं। क्लियर है? चलिए, तो पहला जो है वो है संप्रीति। क्या नाम है उस एक्सरसाइज का? संप्रीति। ठीक है, ये कौन सा एडिशन है? बेसिकली फोर्थ नाइन्थ एडिशन है। कौन सा एडिशन है? नाइन्थ एडिशन। देखना, ठीक है। तो हम संप्रीति के बारे में बात कर रहे हैं। जो संप्रीति वॉर एक्सरसाइज है, military exercise है, वो कौन सा है? नाइन्थ। ठीक है, तो नाइन्थ एडिशन है। किस कंट्री के साथ हुआ है? बांग्लादेश के साथ हुआ है। ठीक है, एडिशन नाइन्थ मैं बता चुका हूं आपको। कब मन, कब किया गया ये military exercise? 2020 में। किस स्थान पर किया गया? तो यह है उमरोई मेघालय। कौन सा स्थान है? उमरोई मेघालय। तो आपको तो केवल और केवल ये याद रखना है कि मेघालय में ये इंडियन military exercise की गई संप्रीति, और एडिशन था इसका नाइन्थ एडिशन। किस कंट्री के साथ की हमने? बांग्लादेश के साथ की। इसका जो फर्स्ट एडिशन था वो कब हुआ था? तो फर्स्ट एडिशन हुआ था वो 2011 में हुआ था। क्लियर है? उसके बाद आता है अजय वॉरियर।
कौन सा आता है? अजय वॉरियर। तो ये किसके साथ हुआ? यूके के साथ। इंडिया की नेवी और यूके की नेवी, इन दोनों ने क्या किया? पार्टिसिपेट किया। इसका कौन सा एडिशन था? ये फिफ्थ एडिशन था, वही 2020 में किया गया। प्लेस क्या था इसका? यूके में। तो यूके वाली कंट्री में इसका आयोजन किया गया। इसका जो फर्स्ट एडिशन था वो 2013 में आया था। क्लियर है? तो अभी तक हमने इंडियन आर्मी की जो military exercise देखी वो दो military exercise देख ली, एक संप्रीति, एक अजय वॉरियर। संप्रीति जो थी वो बांग्लादेश के साथ की गई, अजय वॉरियर जो यूके के साथ की गई। संप्रीति जो थी वो मेघालय में हुई, इंडिया में, और जो अजय वॉरियर थी वो कहां पर हुई? यूके में। क्लियर है यहां तक? अब हमें देखना है वो है yudh abhyas 2020। ठीक है, तो yudh abhyas 2020 का आयोजन कब हुआ है? 2021 में, ये ध्यान रखना है। ठीक है, जो कंट्री है जिसने पार्टिसिपेट किया है इंडियन आर्मी के साथ वो है यूनाइटेड स्टेट की आर्मी। ठीक है, ये हम देख रहे हैं भाई इंडियन आर्मी वाले, केवल और केवल आर्मी वाले। ठीक है, तो अगर मैंने गलती से इंडियन नेवी बोल दिया तो वो आर्मी है। ठीक है, चलिए, तो yudh abhyas जो किया गया वो यूएस वाली आर्मी और इंडियन आर्मी की जो military exercise थी उनके द्वारा किया गया। सिक्सटींथ एडिशन था। ठीक है, कहां पर किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट, कहां पर किया गया? यह है Mahajan field firing range Bikaner Rajasthan. ठीक है, Mahajan field firing range Bikaner Rajasthan में। स्टार्टिंग ईयर था इसका 2004। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है ये जगह क्योंकि ये राजस्थान के एग्जाम में भी क्वेश्चन आने के चांसेस हो जाते हैं। ठीक है, तो ये currentaffairs में हमारे राजस्थान से भी हो जाता है, ये इंडिया से भी हो जाता है। ठीक है, तो आपको इस जगह का हमेशा याद रखना है कि जो yudh abhyas है वो कहाँ किया गया? महाजन फील्ड फायरिंग रेंज, ये बीकानेर में पड़ती है। बीकानेर कहाँ पड़ता है? राजस्थान में। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट हम देखने वाले हैं इंडियन एयरफोर्स की। अभी हमने देखी इंडियन आर्मी की, अब देख रहे हैं हम इंडियन एयरफोर्स की। इंडियन एयरफोर्स देखना, अब हमें देखना है वो है इंद्रधनुष। कौन है? इंद्रधनुष। तो इंद्रधनुष जो किया गया वो किसके साथ किया गया? यूके के साथ। कौन सा एडिशन है? फिफ्थ एडिशन है भाई। कौन सा एडिशन है? Fifth edition. कब हुआ? 2020 में। कहां पर हुआ? तो हिंडन एयरफोर्स स्टेशन है अपने, कहां पर? गाजियाबाद में, योगी जी के राज्य में। हिंडन एयरफोर्स स्टेशन गाजियाबाद कहां पर पड़ता है? यूपी में। इसका फर्स्ट एडिशन आया था 2006 में। तो इंडियन एयरफोर्स की जो एक्सरसाइज है वो पहली एक्सरसाइज हमने देखी इंद्रधनुष, इसका एडिशन कौन सा है? Fifth edition. किसके साथ किया गया? यूके के साथ। कहां पर हुआ? Hindon air force station Ghaziabad UP में। फर्स्ट एडिशन कब आया? 2006। देखो आपको सबसे जो मेन मेन चीजें अगर आप इतनी सारी रख नहीं पाते हैं याद, तो आपको क्या क्या याद रखना है कि किस देश के साथ होता है। एक तो अपनी जो भी military exercise है वो किस देश के साथ होती है और उसका एडिशन कौन सा है और जगह कौन सी है। ये आपने तीन चीज याद रख ली तो भी आपका काम हो जाएगा। ये तीन तो आपको एसेंशियल है कि याद करनी ही करनी है। क्लियर है?
उसके बाद आता है अपना H A D R, humanitarian assistance and disaster relief. ठीक है, अगर मानवीय आपदा आ जाती है तो उससे हमें कैसे पार पानी है, उसके लिए अभ्यास किया गया। इंडिया के साथ कौन सी एयरफोर्स ने भाग लिया इसमें? म्यांमार का एयरफोर्स ने। क्लियर है? तो इंडिया के साथ म्यांमार की एयरफोर्स ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। क्लियर है? ये कौन सा एडिशन है? फर्स्ट एडिशन है, इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये सेकंड वाला, कौन सा? H A D R, humanitarian assistance and disaster relief. किस कंट्री ने हमारे साथ पार्टिसिपेट किया? म्यांमार। ये कौन कर रहा है? बेसिकली हमारी एयरफोर्स कर रही है, इंडियन एयरफोर्स और म्यांमार की एयरफोर्स। इसका एडिशन कौन सा है? फर्स्ट एडिशन। ठीक है, फर्स्ट एडिशन कब हुआ इसका? 2020 में। ठीक है, air force station Bamrauli Prayagraj UP. कहां पर किया गया ये? यूपी में किया गया। क्लियर है यहां तक? चलिए बढ़े आगे। उसके बाद आता है indian navy exercises. ठीक है, चलिए प्रीवियस स्लाइड में एक प्रॉब्लम थी, हाँ ये जो फर्स्ट एडिशन यहाँ पे लिखा हुआ है ये वाला, यहाँ भी कितना आ जाएगा? 2020। ठीक है, तो इसे क्रॉस कर लीजिए, यहाँ पे कितना आ जाएगा? 2020। बढ़े आगे। चलिए अब हमें देखना है वो है इंडियन नेवी की एक्सरसाइज। अभी तक हम बात कर चुके हैं आर्मी की और एयरफोर्स की। तो पहली आती है हमारी नसीम अल बहर। कौन सी आती है? नसीम अल बहर। पहली जो हम देख रहे हैं इंडियन नेवी की एक्सरसाइज वो है नसीम अल बहर। नसीम अल बहर। अब इसमें किस कंट्री ने हमारे साथ पार्ट किया? तो वो थी ओमान कंट्री। कौन सी कंट्री? ओमान। इसका एडिशन कौन सा है? ट्वेल्थ एडिशन। दिख रहा है आपको ट्वेल्थ एडिशन मार्क हो रहा है यहाँ पे, ट्वेल्थ एडिशन 2020 में हुआ। कहां पर हुआ? गोवा में। कहां पर हुआ? गोवा में। फर्स्ट एडिशन इसका 1993 में आया था। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि नसीम अल बहर का दूसरा नाम है सी ब्रिज। किस कंट्री ने हमारे साथ पार्टिसिपेट किया? तो वो ओमान कंट्री ने हमारे साथ पार्टिसिपेट किया। ट्वेल्थ एडिशन था, 2020 में किया गया। कहां पर किया गया? गोवा में। उसके बाद आता है बोंगो सागर। कौन सा आता है? बोंगो सागर। तो बी से एक कंट्री निकल के आती है बांग्लादेश, हमारी नेबर कंट्री है, तो बांग्लादेश के साथ ये किया गया। ठीक है, ये याद हो जाएगा आपको, बोंगो सागर से बांग्लादेश। सेकेंड एडिशन है, ये भी इंपॉर्टेंट है हमारा सेकंड वाला। सेकेंड एडिशन कब किया गया? 2020 में। इसका फर्स्ट एडिशन आया था 2019 में। कब आया था भाई? फर्स्ट एडिशन आया था इसका 2019 में। कहां पर किया गया? नदर्न बे ऑफ बंगाल। कहां पर किया गया? नदर्न बे ऑफ बंगाल। दूसरा आता है हमारा इन बिन कॉर्पेट, इन बिन कॉर्पेट, इनका मतलब है इंडिया, बी एन का मतलब है बांग्लादेश। तो क्या होगी full form? India Bangladesh corporate. तो हमें साफ समझ में आ रहा है कि इंडिया के साथ तीसरी कंट्री कौन सी थी यहाँ पर, दूसरी कंट्री कौन सी थी यहाँ पर? बांग्लादेश। क्लियर है? तो इंडिया के साथ किसने पार्टिसिपेट किया यहाँ पर? बांग्लादेश ने पार्टिसिपेट किया। ठीक है भाई, इंडिया तो सब, सब में यहाँ पार्टिसिपेट कर रही है। मैंने क्या लिखा हुआ है ऊपर? Country which participated with India, India के साथ पार्टिसिपेट करने वाली कंट्री। तो इंडिया बांग्लादेश कॉर्पोरेट में बांग्लादेश के साथ पार्टिसिपेट किया। कौन सा एडिशन था ये? थर्ड एडिशन 2020 में हुआ। कहां पर हुआ? वही same northern bay of Bengal. इसका फर्स्ट एडिशन आया था 2018 में। तो मतलब ये एनुअली होती है, 18 में फर्स्ट, सेकंड 19 में और थर्ड कब हुआ? 2020 में। यहां तक क्लियर है। उसके बाद आता है इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पोरेट। नाम से पता चल रहा है आईएनडी इंडो, आईएनडी से निकल के आया इंडिया, आईएनडीओ से निकल के आया इंडोनेशिया। तो इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पोरेट ये किस देश के साथ किया गया? इंडोनेशिया के साथ। इसका एडिशन कौन सा था? थर्टी फिफ्थ। ठीक है, कहां पर हुआ? इंडो पैसिफिक रीजन में। क्लियर है? पहला एडिशन आया था इसका 2002 में। क्लियर है? अब देखिए इनकी मैं ट्रिक आपको बता नहीं रहा, मेमोरी ट्रिक कई लोग बताते हैं थंबनेल में मेमोरी ट्रिक के साथ, लेकिन मैं आपको बता नहीं रहा। इसकी खुद आप ट्रिक बनाओ ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, वरना इनमें क्या होता है ज्यादातर आपको नाम से ही पता लग जाएंगे। अब जैसे अभी आगे देखने वाले हैं हम, जैसे स्लीनेक्स, स्लीनेक्स में क्या बन के आ रहा है? एसएल का मतलब निकल के आ रहा है श्रीलंका, आईएन का मतलब निकल के आ रहा है इंडिया, ईएक्स का मतलब निकल के आ रहा है एक्सरसाइज। तो श्रीलंका इंडिया एक्सरसाइज, इसमें कौन पार्टिसिपेट करेगा इंडिया के साथ? श्रीलंका करेगा, बिल्कुल सही बात है। कौन सा एडिशन था ये? एट्थ एडिशन, श्रीलंका में हुआ आयोजन इसका, और फर्स्ट एडिशन आया था इसका 2005 में। क्लियर है यहां तक? चलिए बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट हमें देखना है वो है सिम्बैक्स। कौन सा है? सिम्बैक्स। तो देखो एस का मतलब है यहां पर सिंगापुर, ध्यान से समझते चलना। एस का मतलब तो हो गया यहाँ पे सिंगापुर, आई का मतलब हो गया इंडिया, ठीक है, एम का मतलब हो गया मेरीटाइम, ठीक है, बी का मतलब हो गया बाइलेटरल, ई एक्स का मतलब क्या हो गया? एक्सरसाइज। तो SIMBEX Singapore India maritime bilateral exercise. तो ऑब्वियसली इंडिया के साथ कौन ने पार्टिसिपेट किया? सिंगापुर ने किया। ठीक है, इसका कौन सा एडिशन आया था ये? ट्वेंटी सेवंथ एडिशन था 2020 में जो आया। कहां पर हुआ ये? ईस्टर्न इंडिया ओशियन रीजन 1994 में इसका फर्स्ट एडिशन आया था। आता है अब जाइमेक्स या जिमेक्स, इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? Japan India मैरीटाइम एक्सरसाइज। क्लियर है? मैरीटाइम बोलते हैं समुद्र को, और इंडियन नेवी की एक्सरसाइज हो रही तो ऑब्वियसली बात है कहाँ होगी? समुद्र में होगी। ठीक है, तो JIMEX Japan India maritime exercise, India के साथ किस कंट्री ने पार्टिसिपेट किया? जापान ने। फोर्थ एडिशन था जो 2020 में हुआ। कहाँ पर हुआ? नॉर्थ अरेबियन सी में। 2013 में क्या था इसका? फर्स्ट एडिशन हुआ था। क्लियर है यहाँ तक? चलिए, अब ये भाई आपको याद करने पड़ेंगे, मैं आपको याद नहीं करा सकता ये सब चीज़ें। ठीक है, कई लोग ट्रिक के साथ पढ़ाते हैं पर वो इतनी ट्रिक होती है उसी टाइम याद रहता है। ठीक है, कई सारी चीजें हैं उन्हीं को आप ट्रिक के साथ याद करा सकते हो, हर चीज को ट्रिक के साथ याद नहीं करा सकते। अब ये जो मैं फॉर्म बता रहा हूं आपको फुल फॉर्म, उसी से आपको याद रखना है, सबसे बेटर तरीका वही है। ठीक है, अगर हाँ आपने अभी तक राजस्थान के आभूषण पार्ट वन और पार्ट टू के वीडियो नहीं देखे तो प्लीज जाइए प्लेलिस्ट में और जरूर देखिए। चलिए नेक्स्ट आता है सिटमैक्स। क्या आता है? सिटमैक्स। तो सिटमैक्स की फुल फॉर्म क्या बन रही है? सिंगापुर, इंडिया, थाईलैंड हो रहा है मैरीटाइम एक्सरसाइज। तो ऑब्वियसली बात है कि जो सिटमैक्स है उसमें कितनी कंट्री पार्टिसिपेट कर रही है? तीन कंट्री। इंडिया के अलावा कौन कौन सी? सिंगापुर और थाईलैंड। तो सिंगापुर और थाईलैंड भी इंडिया के साथ क्या करती है? पार्टिसिपेट करती है। कौन सा एडिशन था? Second edition. कब? 2020 में। कहां पर हुआ? Eastern India Ocean region, first edition आया था 2020 में। तो ये वाला भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। कौन सा? सिटमैक्स। कौन सा हो जाता है भाई? सिटमैक्स। क्लियर है? तो एक तो ये वाला सिटमैक्स, सॉरी, ठीक है, एक तो ये सिटमैक्स और एक ये बोंगो सागर अभी तक इंपॉर्टेंट था। क्लियर है? इंपॉर्टेंट कुछ भी है, कुछ भी आ सकता है पेपर में, इसका हम कुछ नहीं कह सकते, लेकिन मेन मेन जो है हमें, मुझे जो ऐसा लगता है वो मैंने आपको बता दिया। क्लियर है? चलिए उसके बाद आता है इंद्र। कौन सा आता है? इंद्र। तो देखो इंद्र जो इंडियन नेवी की एक्सरसाइज है वो किसके साथ होती है? रशिया के साथ होती है। किसके साथ? रशिया के साथ। तो देखो आईएनडी से निकलेगा इंडिया और आरए से निकाल लिया रशिया। क्लियर है यहां तक? तो ये रशिया के साथ हो गई। कौन सा एडिशन था इसका? इलेवेंथ एडिशन। कहां पर हुई है? अंडमान सी में। और इसका फर्स्ट एडिशन आया था 2003 में। फिर आता है नेक्स्ट मालाबार। ठीक है, तो मालाबार होता है चार कंट्री का। ठीक है, माला पहना, माला जो पहनाते हैं आप लोग, तो माला किसको पहनाते हो? नेताजी लोगों को। ठीक है, तो नेताजी लोगों के साथ जब तक दो तीन लोग नहीं होंगे तब तक मजा थोड़ी ना आएगा। तो नेताजी के साथ हमेशा कितने लोग चलते? तीन लोग चलते हैं। कितने लोग चलते? तीन लोग। तो इंडिया है हमारे नेताजी, और नेताजी के साथ कितने लोग हैं? तीन लोग। वो तीन लोग कौन कौन से हैं? यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि मालाबार जब भी आएगा तो माला पहनाएंगे, माला पहनाएंगे तो हम नेताजी, नेताजी के बाद में कितने लोग आएंगे? तीन लोग आएंगे। वो कौन कौन से हैं? यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया। तो मालाबार जो इंडियन नेवल एक्सरसाइज है वो किस किस के साथ होती है? यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया। इसका ट्वेंटी फोर्थ एडिशन था कब? 2020 में।
इसका जो फेज फर्स्ट था वो बे ऑफ बंगाल में हुआ, विशाखापट्टनम में, और फेज टू जो हुआ वो अरेबियन सी में हुआ। फर्स्ट एडिशन आया था इसका 1992 में। बोलो क्लियर है यहां तक सभी को। उसके बाद आता है सहयोग काइजिन। क्या आता है? सहयोग काइजिन। अभी ध्यान दो, ये जो मैंने आपको ये 10 बताई थी, ये किसकी थी? नेवी की एक्सरसाइज थी, इंडियन नेवी की एक्सरसाइज थी। लेकिन ये जो मैं बता रहा हूं ये किसकी है? कोस्ट गार्ड की। किसकी है? कोस्ट गार्ड की। तो यहां पे ब्रैकेट में लिख दिया मैंने सहयोग कजिन, ये किसकी है? कोस्ट गार्ड की एक्सरसाइज। अब इंडियन कोस्ट गार्ड के साथ कौन पार्टिसिपेट करता है? जापान की कोस्ट गार्ड। ठीक है, याद रह जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोस्ट गार्ड की एक पढ़ने वाले हैं हम ये वाली। तो Sahyog Kajin Indian coast guard plus Japan coast guard. अभी तक ये जो हम पहले देख रहे थे 10, ये इनमें क्या हो रहा था? नेवी भी पार्टिसिपेट कर रही थी। इनमें कौन पार्टिसिपेट कर रहा था? नेवी। जबकि ये वाला जो है इसमें कौन कर रहा है? केवल और केवल कोस्ट गार्ड। तो Indian coast guard plus Japan coast guard Sahyog Kajin नाम की military exercise करते हैं। इसका नाइनटीन्थ एडिशन आया था 2020 में। कहां पर हुआ? चेन्नई तमिलनाडु। फर्स्ट एडिशन आता है इसका 2006 में। क्लियर है? ये जो आपको pdf है ये हमारे telegram ग्रुप पे मिल जाएगी। Telegram ग्रुप की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए नेक्स्ट आता है पैसेक्स 2020 नेवल एक्सरसाइज। ठीक है, तो पैसेक्स की यदि फुल फॉर्म क्या है, तो पैसेक्स की फुल फॉर्म है पैसेज एक्सरसाइज। ठीक है, तो पैसेज एक्सरसाइज ये भी क्या है? बेसिकली नेवल एक्सरसाइज है। क्लियर है? अब देखते हैं, बढ़ते हैं आगे। तो ये पैसेज एक्सरसाइज जो है या पैसेक्स 2020 में जो एक्सरसाइज हुई वो इंडिया की चार कंट्री के साथ साथ हुई। एक इंडिया की हुई हमारी यूएसए के साथ। किसके साथ हुई? यूएसए के साथ। फिर इंडिया की हुई हमारी ऑस्ट्रेलिया के साथ, ठीक है, फिर इंडिया की रशिया के साथ और इंडिया की वियतनाम के साथ हुई। क्लियर है यहां तक? अब इंडिया की जो यूएसए के साथ हुई वो कहां पर हुई? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार आइलैंड में। इंडिया ऑस्ट्रेलिया की हुई ईस्ट इंडिया ओशन रीजन में। इंडिया रशिया की भी हुई हमारी ईस्ट इंडिया ओशन रीजन में। और हमारा इंडिया वियतनाम है वो कहां पर हुआ? साउथ चाइना सी में। तो आपको यह ध्यान रखना है पैसेक्स या ये क्या है? बेसिकली नेवल एक्सरसाइज है। चार कंट्री के साथ हुई, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, रशिया और वियतनाम। क्लियर है यहां तक? अब उसके बाद आता है माटला अभियान या मटला अभियान। ठीक है, क्या? मटला या माटला, मटला या माटला अभियान। ठीक है, ये बेसिकली किसका है? ऑर्गेनाइज किसने किया? इंडियन नेवी ने किया। किसने किया? इंडियन नेवी ने किया। कहां पर हुआ? कोलकाता में हुआ। कौन, क्या एम था बेसिकली इसका? कोस्टल सिक्योरिटी को देखना कि कोस्टल सिक्योरिटी हमारी प्रॉपर है या नहीं है, उसमें कुछ कमी बेसी तो उसको पूरा करना। ठीक है, कोस्टल जो सिक्योरिटी के जो जवान हैं, अफसर हैं, उनके बीच में क्या करना? कोऑर्डिनेशन पैदा करना, यही होता है।
तो हमने देखा पैसेक्स 2020 नेवल एक्सरसाइज ये चार कंट्री के साथ साथ हुआ, कौन कौन सी? यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, रशिया और वियतनाम। उसके बाद हमने देखा मटला अभियान, माटला अभियान, ये ऑर्गेनाइज किसने किया? इंडियन नेवी ने। इसका जो वेन्यू था या ये जहां किया गया वो कहाँ था? कोट, अ, कोलकाता। कोलकाता कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में, जहां पर अभी तृणमूल कांग्रेस की दोबारा सरकार बनी है ममता बनर्जी की, ठीक है। इसका एम क्या है? कोस्टल सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, कोस्टल सिक्योरिटी को और बेहतर करना। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट स्लाइड है हमारी बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज। कौन सी है? बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज। ये कब हुई? 2020 में, ठीक है। जो 2020 में हुआ वो कौन सा एडिशन था? Basically second edition. कौन सा एडिशन था? Second edition. अब बिम्स्टेक की फुल फॉर्म क्या है? तो बिम्स्टेक की फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation, BIMSTEC. और ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज तो ऑब्वियसली है, ठीक है। तो Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economical Cooperation, ये क्या बनता है? बिम्स्टेक। क्लियर है यहां तक? चलिए, इसकी जो थीम थी ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। इसकी जो थीम है ये इंपॉर्टेंट है। थीम क्या है इसकी देख लो, response to cultural heritage site that suffers severe damage in an earthquake and response to a cultural heritage site that is affected by flooding or storm surge. Basically जो सांस्कृतिक विरासत होती है तो वो क्या होती है? बेसिकली अर्थक्वेक में डैमेज हो जाती है कुछ, ठीक है, और जो फ्लड आता है हमारा, जो बाढ़ आती है उसमें भी उनको नुकसान पहुंचता है, तो उनकी सुरक्षा किस तरह से की जाती है, की जा सकती थी, उसके बारे में इसमें चर्चा की गई। तो जो इसकी थीम है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो इसकी थीम है वो क्या हो जाती है यहाँ पे अपने आप में एक इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो ये आपको याद रखनी है इसकी थीम, ठीक है। अब ये ऑर्गेनाइज्ड किसने किया? तो ऑर्गेनाइज्ड किया ये हमारे एनडीआरएफ ने। कौन ने? नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स जो टीम है हमारी एनडीआरएफ, उन्होंने ये किया। इसका वेन्यू क्या था? पुरी था। पुरी में, पुरी जो है वो कौन से, अ, राज्य में आता है? उड़ीसा में आता है, ठीक है। तो इसका जो वेन्यू था वो था पुरी, उड़ीसा। क्लियर है। अब इसमें जो पार्टिसिपेटेड कंट्री है वो कितनी है? पांच। कितनी कंट्री है पार्टिसिपेटेड कंट्री? पांच। ये आपको याद होनी चाहिए हमेशा, पांच कंट्री, ठीक है। कौन कौन सी? बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका और एक और है कौन सी? नेपाल। कितनी है? बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका और नेपाल। तो ये हमने देख लिया बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020। अब हमें देखना है वो है एमफेक्स 2020। क्या है? एमफेक्स 2021, सॉरी एमफेक्स कौन सा? 2021। तो इसका जो वेन्यू था ये यहाँ जहां पर आयोजित किया गया वो था अंडमान निकोबार आइलैंड, ठीक है। तो अंडमान निकोबार आइलैंड में इसका क्या किया गया? आयोजन किया गया, ठीक है।
ये किस किस की तरफ से आयोजन किया गया, ये इसमें किस किस ने पार्टिसिपेट किया, तो हमारी जो तीनों मेन सेनाएं हैं, इंडियन आर्मी हो गई, इंडियन नेवी हो गई और इंडियन एयरफोर्स हो गई, इन तीनों ने इसमें क्या किया, पार्टिसिपेट किया। क्लियर है यहां तक? तो हमने इस स्लाइड में देखा बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020। इसमें इंपॉर्टेंट क्या था, इसमें इंपॉर्टेंट था एक तो वेन्यू कहां पर था, पुरी उड़ीसा, और इसमें पांच कंट्री थी, कौन कौन सी, बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका और नेपाल। इसकी जो थीम थी वो क्या थी, सांस्कृतिक विरासतों में जो प्रॉब्लम आ जाती है, मतलब अर्थक्वेक के टाइम जो डैमेज हो जाती है, फ्लड के टाइम जो उनको नुकसान पहुंचता है, उसको दुरुस्त करना, मतलब उसमें क्या क्या हम और आ, कुछ ईजाद कर सकते हैं टेक्निक की, हाँ उनमें कोई गड़बड़ ना हो, ठीक है, या उसके बारे में इसमें चर्चा की गई। क्लियर है यहाँ तक? उसके बाद हमने देखा एम्फेक्स 2021, ये कहां पर किया गया, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। जो इसमें पार्टिसिपेटेड जो सेना थी वो कौन कौन सी थी, इंडियन नेवी, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स। क्लियर है यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट स्लाइड में आते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में आता है tropex 21। भाई ये 21 जो लास्ट में आ रहा है इसका मतलब है कि 2021 में आयोजन हुआ है इसका, ये बात ध्यान रखना आप, ठीक है। तो ये क्या है बेसिकली, वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। Indian navy largest biennial theatre level operation readiness exercise, ठीक है। बाइनियल का मतलब होता है द्विवार्षिक, ठीक है, हर दो साल में इसका आयोजन होता है। ये कब किया गया, 2021 में, जैसा कि यहां से पता चल रहा है, ये 2021 ही तो है। 21 का मतलब क्या है, 2021 में इसका आयोजन किया गया। क्लियर है? इस पे 5 स्टार लगा लेना भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। वेन्यू क्या था, इंडियन ओशन। पार्टिसिपेंट कौन कौन था इसमें, अभी हमने जो देखा था इससे पहले वो क्या था, देखो ध्यान से, वो था एम्फेक्स। क्या था, एम्फेक्स, एम्फेक्स ही था ये जो हमने इससे पहले देखा था। इसमें कौन कौन सी कंट्री थी हमारी, ध्यान करो, इसमें हमारी इसमें जो हमारी पार्टिसिपेंट सेना थी वो तीन सेना थी, Indian air force, Indian army और इंडियन नेवी, यही थी तीनों। जबकि हम ट्रोपेक्स की बात कर रहे हैं तो ट्रोपेक्स में चारों हैं, कौन कौन से, नेवी, आर्मी, एयरफोर्स और कोस्टल गार्ड। क्लियर है? तो ये चारों इसमें क्या करती है, पार्टिसिपेट करती है। Very very important. Navy's largest war game कौन सा है, tropex 21। स्टार मार्क कर लीजिए किस पे, tropex 21 पे, ठीक है। तो India's navy's largest biennial theatre level operation readiness exercise, biennial का मतलब क्या है, प्रति दो वर्ष, ठीक है। बाइनियल का मतलब है पर टू ईयर, हर दो साल में इसका आयोजन होता है। वेन्यू क्या था, इंडियन ओशन था, ठीक है। किस किस आ, सेना ने भाग लिया, हमारी चारों सेनाओं ने भाग लिया, आर्मी ने भी लिया, नेवी ने भी लिया, एयरफोर्स ने भी लिया और कोस्ट गार्ड की सेना ने भी लिया। नेवी का क्या है, ये लार्जेस्ट वॉर गेम है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं मिलन एक्सरसाइज। कौन सी देखने वाले हैं, मिलन एक्सरसाइज।
मिलन एक्सरसाइज को क्या किया गया भाई? मिलन एक्सरसाइज जी थी उसे पोस्टपोन कर दिया गया, किसके चलते? कोविड नाइनटीन के चलते। अभी कोविड नाइनटीन की सेकंड लहर चल रही है, तो आप लोग सावधानी रखिए। अगर आपके वहां वैक्सीनेशन उपलब्ध है तो वैक्सीनेशन जरूर करवाइए। क्लियर है? चलिए, तो ये जो मिलन एक्सरसाइज थी वो कौन होस्ट करने वाला था? इंडियन नेवी करने वाली थी, लेकिन ये क्या हो गया, बेसिकली पोस्टपोन हो चुकी है। ठीक है, इसका वेन्यू क्या था? विशाखापट्टनम। ठीक है, और इसमें कितनी कंट्री पार्टिसिपेट करती? तीस से ज्यादा, अप्रोक्स फोर्टी से भी आप ज्यादा ही मान के चलिए, लेकिन तीस से ज्यादा इसमें पार्टिसिपेट करती। किसमें? मिलन में। कौन करा रहा था इसको? Indian navy. क्लियर है? चलिए, उसके बाद आता है हमारा कवकास ट्वेंटी, ठीक है, या कोकोसस ट्वेंटी। इसको होस्ट कौन करने वाला था? रशिया, लेकिन ये पोस्टपोन्ड हो गया, आ, या सॉरी होस्ट करने वाला था रशिया, होस्ट किया रशिया ने, लेकिन इंडिया ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। एक रीजन तो था हमारा पार्टिसिपेट नहीं करने का कोविड नाइनटीन, प्लस दूसरा रीजन क्या था इसमें कि ये जो हो रहा था military exercise उसमें चाइना पार्टिसिपेट करने वाला था, चाइना पार्टिसिपेट करने वाला था, लेकिन हमारे चाइना के साथ उस समय संबंधों में कुछ ना कुछ खटास चल रही थी, तो कुछ खटास के चलते भारत ने अपना नाम क्या ले लिया, वापस ले लिया। इसको बोलते हैं डिप्लोमेसी। ठीक है, तो वो अपनी सरकार वहां तक बात पहुंचाने के लिए, हाँ कि हम अपना कड़ा रुख अपनाते हैं, हम हमारी पॉलिसी पे कड़ा रुख अपनाते हैं, इसलिए इंडिया ने क्या किया, अपना नाम वापस ले लिया। प्लस हाँ कोविड की सिचुएशन भी थी उस टाइम, तो दोनों रीजन है इसके वापस भारत के इसमें ना जाने के। ठीक है, तो ये होस्ट कौन करने वाला था? रशिया। आपको यही ध्यान रखना है, बस इंपॉर्टेंट यही है। ठीक है, उसके बाद आता है हमारा पिच ब्लैक, इसका आयोजन हुआ 2021 में। क्लियर है, लेकिन ये भी कैसा हो गया, कैंसिल ड्यू टू कोविड नाइनटीन। इसका होने वाला था क्या आयोजन, ठीक है, लेकिन क्या हो गया, ये कैंसल्ड हो गया। कहां पर होता है इसका आयोजन? ऑस्ट्रेलिया में होता। क्लियर है, लेकिन इसका नेक्स्ट एडिशन आप कब करेंगे? 2022 में, ऐसा घोषणा कर दी गई है। इसमें कौन कौन भाग लेने वाला था? Royal Australian air force plus Indian air force. तो ये जो पिच ब्लैक है बेसिकली क्या है, एयरफोर्स की क्या है, military exercise. ये बात क्लियर हो गई आपको। तो इसमें Royal Australian air force plus Indian air force इसमें पार्टिसिपेट करने वाली थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे हम कुछ देखते हैं हमारी military exercise कब की, 2021 की। ठीक है, 2021 की military exercise कौन कौन सी है, 2021 है भैया, ध्यान रखिएगा। ठीक है, पहली आती है हमारी डस्टलिक। डस्टलिक किसके साथ हुई है? इंडिया और उज्बे, उज्बेकिस्तान के साथ, या इंडिया ने उज्बेकिस्तान के साथ की है। कहां पर की है? उत्तराखंड में की है। कहां पर की है भाई? उत्तराखंड में की है।
क्लियर है। उसके बाद आता है वज्र प्रहार। वज्र प्रहार का इलेवेंथ एडिशन हुआ है, किसके साथ? इंडिया किसके साथ करता है? यूएस के साथ करता है। किसके साथ करता है? यूएस के साथ करता है। कहां पर हुई है? हिमाचल प्रदेश में। तो हमने देखी military exercise अभी 2021 की एक डस्टलिक जो हुई है उज्बेकिस्तान के साथ। एक देखी हमने वज्र प्रहार जिसका इलेवेंथ एडिशन वो किसके साथ हुआ है? यूएस के साथ। कहां पर? हिमाचल प्रदेश में। फिर आता है वरुणा। कौन सा आता है? वरुणा। इसका कौन सा एडिशन था? नाइनटीन्थ एडिशन था। कौन सा एडिशन था भाई इसका? नाइनटीन्थ एडिशन था। ठीक है, तो ये किसने की? नेवी की एक्सरसाइज थी ये, Indian navy plus France navy. तो वरुणा में इंडिया के साथ किस देश ने पार्टिसिपेट किया? फ्रांस ने। और इनमें कौन सी सेनाओं ने भाग लिया? जल वाली सेना ने, मतलब इंडियन नेवी और फ्रांस नेवी ने। कहां पर हुआ इसका आयोजन? अरेबियन सी में। उसके बाद आता है हमारा खंजर। खंजर का एट्थ एडिशन हुआ है किस देश के बीच में? इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में। कहां पर किया गया है? किर्गिस्तान में किया गया है। ठीक है, तो खंजर है बेसिकली इंडिया और किर्गिस्तान के बीच में military exercise कहां पर हुई? किर्गिस्तान में। क्लियर है। उसके बाद आता है शांतिर ओर्गो सेना। कौन सा आता है? शांतिर ओर्गो सेना। ये 2021 में हुआ। किस कंट्री के साथ हुआ? इंडिया और बांग्लादेश के साथ। मतलब इंडिया की, इंडिया की जो मिलिट्री है उसने बांग्लादेश की मिलिट्री के साथ ये military exercise की। कहां पर की गई? तो ये भी बांग्लादेश में की गई। ये जो शांतिर ओर्गो सेना है इसका मतलब होता है front runner of the peace, मतलब शांति के आप आगे क्या हो, भागने वाले। शांति के बेसिकली शांति दूत के लिए कहना चाह रहा है कि आप शांति के लिए क्या हो, प्रयासरत हो। तो front runner of the peace क्या है? शांतिर ओर्गो सेना। तो ये सिंपल ऐसा पूछा जाएगा, शांतिर ओर्गो सेना किन दो देशों के बीच की military exercise है? तो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। ठीक है, बेसिकली बांग्लादेश के क्या हुआ, फ्रीडम के गोल्डन जुबली ईयर हो गया कंप्लीट, तो इस खुशी में ये शांतिर ओर्गो सेना का आयोजन किया गया। कहां पर? बांग्लादेश में। इंडिया और बांग्लादेश की सेनाओं ने इसमें क्या लिया? पार्टिसिपेट किया, भाग लिया। क्लियर है यहां तक? चलिए उसके बाद आता है डेजर्ट फ्लैग। कौन सा आता है? डेजर्ट फ्लैग एक्सरसाइज। ये कहां पर हुई? यूएई में। कहां पर हुई? यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात यूएई में हुई। ठीक है, इसमें कौन कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया? UAE, USA, France, Saudi Arabia, Bahrain और इंडिया। इनकी एयरफोर्स ने इसमें क्या किया? पार्टिसिपेट किया। क्लियर है यहां तक? चलिए, तो बेसिकली ये जो था वो किसका था? एयर फोर्स का। अब इसमें आपको एक चीज ध्यान रखनी है, वो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, क्या? IAF participated first time, very important. ठीक है, तो डेजर्ट जो फ्लैग है जो कहां पर हुआ? संयुक्त अरब, अरब अमीरात यूएई में।
उसमें इंडियन एयरफोर्स ने पहली बार इसमें क्या लिया है, भाग लिया है। क्लियर है? चलिए उसके बाद आता है डेजर्ट ईगल सेकंड। कौन सा आता है? डेजर्ट ईगल सेकंड। ये भी कहां पर आयोजन हुआ है? यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। तो डेजर्ट नाम के दोनों देखो, डेजर्ट फ्लैग और डेजर्ट ईगल सेकंड, ये दोनों कहां पर हुए? यूएई में। क्लियर है? लेकिन डेजर्ट ईगल 2 है उसमें केवल और केवल दो सेनाओं ने भाग लिया है, एक तो इंडिया की ने और एक यूएई की। और ये भी कौन सा है? एयरफोर्स वाला, एयरफोर्स, एयरफोर्स की सेनाओं ने इन दोनों देशों की भाग लिया है। उसके बाद चलते हैं हम सी विजिल पे। किस पे चलते हैं? सी विजिल। तो ये जो सी विजिल 2021 है, इसका सेकंड एडिशन अभी हुआ है। स्टार्टिंग ईयर या फर्स्ट एडिशन कब था इसका? 2019 में। ठीक है, तो बेसिकली ये क्या है? India largest coastal defence drill है ये बेसिकली। ठीक है, भारत की सबसे बड़ी तट रक्षक जो ड्रिल है, मॉक ड्रिल जो होती है वो है ये। क्लियर है? India largest coastal defence drill, ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, कोऑर्डिनेटिंग फोर्स कौन है इसमें? इंडियन नेवी, या इसको बेसिकली किसने होस्ट कराया है वो है इंडियन नेवी। ठीक है, इसमें ये तो है कि India India largest coastal defence drill है, लेकिन इसके साथ ही साथ कौन कौन सी सेनाएं भी भाग लेती है? आईएएफ हो गए हमारे Indian air force, NSG national security guards, BSF border security force, oil handling agency और काफी एयरपोर्ट्स इसमें क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं इनडायरेक्टली। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ते हैं। अब कुछ military exercise है वो जो 2019 की है, इनका केवल और केवल हमें क्या याद रखना है, इनका केवल और केवल हमें एक्सरसाइज के नाम याद रखने हैं और कौन-कौन सी कंट्री ने पार्टिसिपेट किया हमें केवल और केवल ये याद रखना है। क्लियर है? एक बार मैं आपको फटाफट से बता देता हूं इसको। चलिए, हैंड इन हैंड पहली आती है military exercise जो 2019 में हुई थी, हैंड इन हैंड। ठीक है, वो किन किन देशों के बीच में ये इंडिया और चाइना के। तो आप इसको कैसे याद रख सकते हो? Hand in hand, hand in hand कर लिया हमने। भारत मतलब चाइना जो है वो भारत के साथ हाथ मिलाना तो चाहता है लेकिन हाथ मिलाने लायक होता नहीं है। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि वो दोस्त बनना चाहता है लेकिन दोस्ती के लायक है नहीं। कौन? चाइना। कैसे भी याद रख सकते हो, हैंड इन हैंड किसके साथ होता है? चाइना के साथ। उसके बाद आता है काजिंद, कब हुआ था? 2019 में। नाम से ही पता चल रहा है, कजाकिस्तान इंडिया 2019। तो इंडिया के साथ किसने पार्टिसिपेट किया? कजाकिस्तान ने। क्लियर है? तो कज से बन रहा है कजाकिस्तान, आईएनडी से बन रहा है इंडिया, तो कजाकिस्तान इंडिया 2019। उसके बाद आता है मैत्री। कौन सा आता है? मैत्री। तो मैत्री में किसने पार्टिसिपेट किया इंडिया के साथ? वो थी थाईलैंड। किसने पार्टिसिपेट किया? थाईलैंड। क्लियर है यहां तक? चलिए उसके बाद आता है हमारा हिम विजय। कौन सा आता है? हिम विजय। हिम विजय का जो वेन्यू था वो केवल और केवल था कौन सा? इंडिया। किसने पार्टिसिपेट किया यहाँ पे? केवल और केवल इंडिया ने। ठीक है, ये जो चीन की बॉर्डर है वहां पर किया गया, चीन को दमखम दिखाने के लिए, ठीक है। और ये कहां पर किया गया, किस स्टेट में, तो ये अरुणाचल प्रदेश में चीन की बॉर्डर पर किया गया अभ्यास था एक, हिम विजय नाम से। क्लियर है, केवल और केवल इंडिया की सेनाओं ने इसमें भाग लिया। उसके बाद आता है सिटमेस, ये कब हुआ था, 19 में हुआ था, नाम से पता चल रहा है, Singapore India Thailand maritime exercise 19। SIT का मतलब है सिंगापुर, इंडिया और थाईलैंड, तो इन तीनों देशों ने इसमें क्या लिया, पार्टिसिपेट किया। उसके बाद आता है मालाबार 2019, हम ऑलरेडी देख चुके हैं, इंडिया, जापान और अमेरिका इसमें पार्टिसिपेट किया। उसके बाद आता है गरुड़ फोर, गरुड़ फोर, वरुणा और शक्ति, ये तीनों जो military exercise हैं ये किसकी है, इंडिया और फ्रांस की। तीनों आपको एक साथ याद रखनी है, गरुड़ फोर, वरुणा और शक्ति, इंडिया और प्लस फ्रांस। उसके बाद आता है नोमेडिक एलिफेंट एक्सरसाइज, ये किसकी है, इंडिया और मंगोलिया की, ठीक है। सूर्य किरण, ये किसकी है, इंडिया और नेपाल की। जब नेपाल में भयंकर भूकंप आया था तो एक किरण लेके आया था नेपाल हमारे पास, इंडिया के पास हाथ मांगने या मदद मांगने, तो इंडिया ने क्या किया था, उसकी जो झोली है वो भर दी थी, आप ऐसे याद रख सकते हो। तो सूर्य की किरण, कुछ उम्मीद की किरण लेके आया था नेपाल हमारे पास। क्लियर है, चलिए सूर्य किरण हो गया हमारा। उसके बाद आता है मित्र शक्ति। मित्र शक्ति किसके साथ होती है, इंडिया की श्रीलंका के साथ, ठीक है। उसके बाद आता है वज्र प्रहार, ये होता है इंडिया का यूएसए के साथ। उसके बाद आता है धर्म गार्जियन, ये होता है इंडिया का जापान के साथ। और लास्ट में आता है एकुवेरिन, ये होता है इंडिया का मालदीव के साथ। क्लियर है, तो ये हमने देख ली कुछ military exercise इन 2019। जो 2019 की है, केवल और केवल इनमें आपको क्या याद रखना है, कंट्री के नेम याद रखने हैं, कंट्री नेम ओनली रिमेंबर, ठीक है। केवल कंट्री नेम आपको क्या याद रखने, याद रखने, बाकी कोई भी चीज आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। चलिए, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को या हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। उसकी लिंक क्या है मैं आपको यहाँ लिख देता हूँ, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। वहां पे आपको क्या होगी, सब pdf मिल जाएगी, ठीक है। तो Telegram ग्रुप की जो लिंक है वो है t.me samarth classes online, या क्या करें आप सर्च कर लीजिएगा Samarth Classes Online आ जाएगा। क्लियर है। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब लिंक दी हुई है। अगर आपने अभी तक राजस्थान के आभूषण पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखा है तो प्लीज जाके देखिए। इंडिया ऑन वर्ल्ड मैप वो भी नहीं देखा है तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करें और हाँ, वैक्सीनेशन जरूर करवाएं अगर आपके वहां अवेलेबल है, मास्क लगा के रहें, ठीक है। चलिए आज की क्लास को इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.